नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग class 11 के भूगोल विषय यानी ज्योग्राफी का जो है सेट वन का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। दोस्तों बिल्कुल ही आसान शब्दों में देखेंगे और एक एक क्वेश्चन को फुल डिटेल के साथ आपको बताया जाएगा, जिसको देखने के बाद आपको एक भी क्वेश्चन को रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो इस वीडियो को जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए, इसको भी समझ लीजिए। पहला क्या लिखा गया, परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में उत्तर दे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो है टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 19 है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा अलग है दूसरे सब्जेक्ट से, ठीक है, क्योंकि ज्योग्राफी में जो है आपका प्रैक्टिकल विषय है, तो इसमें जो आपका दिया गया क्वेश्चन नंबर वन से लेकर सेवन तक दिया गया है, ये अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, यानी very short answer type question है, जिसमें से आपको पांच ही प्रश्नों के उत्तर लिखना है, ठीक है। हालांकि मैं सभी का आंसर बता दूंगा, ठीक है, एकदम डिटेल के साथ, और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको जो है एक अंक मिलेगा। आप देखे होंगे कि दूसरा विषय चाहे वो इंग्लिश हो, इकोनॉमिक्स हो, उसमें दो अंक दिया जा रहा है, जबकि इसमें देख सकते हैं आपको हर एक क्वेश्चन के लिए जो है सेक्शन ए में, ठीक है, आपको एक अंक दिया जाएगा, ठीक है। तो यही थोड़ा डिफरेंस है। तो हम लोग जो है पहला सेक्शन ए सॉल्व करते हैं एकदम डिटेल के साथ, उसके बाद हम लोग एक एक सेक्शन को डिटेल वाइज आप लोग को समझाते चलेंगे। तो जल्दी जल्दी इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या पूछा गया, अरब सागर में गिरने वाली दो नदियों का नाम लिखे। सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि इंडियन मैप में जो है किस तरफ आपका अरब सागर है और किस तरफ बंगाल की खाड़ी है। तो आप देख पा रहे होंगे इधर है आपका अरब सागर, ठीक है, और इधर है आपका बंगाल की खाड़ी। तो यह क्वेश्चन में पूछा गया अरब सागर में गिरने वाली दो नदियों का नाम। तो कई नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती है दोस्तों, लेकिन उनमें से प्रमुख दो नदियों का नाम पूछा तो हम लोगों ने आंसर में क्या लिखना है, एक साबरमती और दूसरा माही नदी। हालांकि अगर चार पांच नदियों का भी नाम पूछे तो मैं इस पर जो है आप लोगों को बता देता हूं। सबसे पहले याद रखिएगा ये साबरमती, माही, नर्मदा और ताप्ती, इन चार नदियों का नाम आप हमेशा याद रखिएगा जो अरब सागर में गिरती है। इसको याद रखना झमेला नहीं है, क्योंकि मैं एक ट्रिक बता देता हूं जिससे आप लोग याद रखिएगा हमेशा, ठीक है। इसको एक ट्रिक से याद रखते हैं हम लोग, समानता। क्या याद रखते हैं दोस्तों, समानता, ठीक है। सा से हो गया आपका साबरमती, मा से हो गया आपका माही, न से हो गया आपका नर्मदा और ता से आपका हो गया ताप्ती। इस ट्रिक से जो है आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है याद रखिएगा। ये जो आप साबरमती देख पा रहे हैं ना दोस्तों, ठीक है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन कई बार एग्जाम में class 11 में पूछा गया है। तो साबरमती नदी जो है दोस्तों, ये जो आपका अरावली पर्वत से निकलकर खंबात की खाड़ी में गिर जाती है। यहां पे आपका खंबात की खाड़ी है, वहां पे वो क्या होता है दोस्तों, गिर जाती है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों ये जो आप माही नदी देख रहे हैं ना, ये माही नदी जो है विंध्याचल पर्वत, कौन सा पर्वत दोस्तों, विंध्याचल पर्वत से निकलती है। और इसकी खासियत यह है दोस्तों इस माही नदी का, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, यहां तक कि यूपीएससी में भी पूछा गया है, ठीक है। ये जो आप माही नदी देख रहे हैं ना, ये माही नदी विंध्याचल पर्वत से निकलती है और इसकी खासियत यह है दोस्तों, यह नदी कर्क रेखा को कई बार काटती है। आप जानते हैं कर्क रेखा जो है, ये नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है, ठीक है, याद रखिएगा। कौन सी ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, तो याद रखिएगा वो है आपका माही नदी, ठीक है। और माही नदी कहां से निकलती है दोस्तों, विंध्याचल पर्वत श्रेणी से निकलती है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा मैंने बता दिया नर्मदा ताप्ती नदियां हैं जो अरब सागर से निकलती है, ट्रिक भी बता दिया, समानता ट्रिक्स आप याद रखिएगा। और एक चीज इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों, याद रखिएगा कि जो नदी जो नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है दोस्तों, वो क्या बनाती है, डेल्टा बनाती है। क्या बनाती है दोस्तों, डेल्टा, याद रखिएगा, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपका जरूर पूछा जाएगा एग्जाम में, क्योंकि टर्म वन में आप लोगों ने देखा कि मॉडल सेट हम लोग को ये बताता है कि आपको किस किस टॉपिक से तैयारी करना है, ठीक है। कई क्वेश्चन जो है घुमा के इस बार पूछा गया, तो एक एक चीज को अगर डिटेल में समझना है तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, वरना यूट्यूब पे कई ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे आपको जो डायरेक्ट आंसर बता दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा जो नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है वो बनाती है आपका डेल्टा। क्या बनाती है, डेल्टा। और जो नदी आपका अरब सागर में गिरती है वो बनाती है आपका क्या, एस्चुरी बनाती है। क्या बनाती है दोस्तों, मैं यहां लिख दे रहा हूं, ठीक है, वो बनाती है आपका एस्चुरी, ठीक है। अब ये आखिर एस्चुरी होता क्या है दोस्तों, इसको भी समझ लेना जरूरी है, ठीक है, इसको भी मैं बता देता हूं, ठीक है। तो याद रखिएगा नदी सीधे समुद्र के खारे जल में मिलती है तो उसे हम कह, कहते हैं क्या, एस्चुरी कहते हैं, ठीक है। नदी क्या होता है दोस्तों, मान लीजिए नदी है, ठीक है, और वो जाके सीधे क्या होता है, यहाँ आपका समुद्र है, यहाँ क्या है दोस्तों आपका समुद्र है, और नदी का पानी जाकर अगर सीधे कहां मिल जाए दोस्तों, समुद्र में मिल जाए, तो ये बनाती है क्या, एस्चुरी बनाती है। जिस स्थान पर नदी का ताजा जल, ये तो फ्रेश वाटर रहता है, ठीक है, जिस स्थान पर नदी का ताजा जल समुद्र के खारे जल यानी नमकीन पानी से जो समुद्र का रहता है उसमें मिलता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, एस्चुरी कहते हैं। जो नदियां अरब सागर में गिरती है, फिर से याद रखिएगा, वो क्या करती है, एस्चुरी का निर्माण करती है दोस्तों। क्या करती है, एस्चुरी का निर्माण करती है। तो ये आप लोग याद रखिएगा कि अरब सागर में मिलने वाली नदियां एस्चुरी का निर्माण करती है, जबकि बंगाल की खाड़ी में मिलने वाली नदियां डेल्टा का निर्माण करती है, ठीक है। तो अगर डिटेल में आप लोग समझ रहे हैं वीडियो को तो please like share and comment कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए, ताकि इस चैनल के माध्यम से टू द पॉइंट एक एक चीज को डिटेल से वो लोग समझ पाए और एक भी क्वेश्चन को रटे नहीं बल्कि समझ के जाए और एग्जाम में बेहतरीन मार्क्स लेकर आए, ठीक है। तो फटाफट से इस वीडियो को जल्दी जल्दी अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, ठीक है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में।
पूछा गया क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है सबसे बड़ा भारतीय राज्य कौन सा है, ठीक है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा है दोस्तों, तो याद रखिएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है, ठीक है, जिसका क्षेत्रफल जो है 3,42,229 वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। तो आप लोग देखे होंगे कि एक ट्रिक से याद इसको भी रख सकते हैं हम लोग। कैसे ट्रिक से, कि आप लोग जानते हैं कि जो सबसे बड़ा एरिया होता था, ठीक है, प्राचीन समय में किसके पास होता था दोस्तों? राजा महाराजाओं के पास। किसके पास होता था? राजा महाराजाओं के पास। राजा के पास सबसे बड़ा जो है एरिया हुआ करता था। तो या इस ट्रिक से हम याद रख सकते हैं कि सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसके पास होता था? राजा के पास। और राजा से राजस्थान, राजा से राजस्थान, याद रखिएगा, ठीक है, इस ट्रिक से याद रख सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहां पे जब आपका दिया गया क्षेत्रफल, तो हो सकता है आपका चेंज करके कर दे यहां पे जनसंख्या, क्या कर दे? जनसंख्या। तो याद रखिएगा भारत में जो है जनसंख्या के दृष्टि से सबसे बड़ा जो है राज्य है जनसंख्या के दृष्टि से, वो है आपका यूपी यानी उत्तर प्रदेश है। यहाँ क्षेत्रफल के दृष्टि से पूछा गया है तो क्षेत्रफल वाला मैंने ट्रिक क्या बताया कि किसके पास सबसे बड़ा जमीन होता था? राजा महाराजा के पास, ठीक है, राजा महाराजा के पास सबसे बड़ा जमीन होता था, राजा से राजस्थान, याद रखिएगा ट्रिक से। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग को समझना जरूरी है। क्या पूछा गया क्वेश्चन पे आप देख सकते हैं, अपवाह तंत्र, ठीक है, यानी ड्रेनेज सिस्टम किसे कहते हैं यहाँ पे पूछा गया। तो यही जो अपवाह तंत्र है दोस्तों, इसको प्रवाह प्रणाली भी कहते हैं, इंग्लिश में ड्रेनेज सिस्टम कहते हैं। इसका आंसर को अगर हम लोग देखेंगे तो आपको बिल्कुल ही ये याद नहीं होने वाला जब तक आप इसे समझेंगे नहीं, कितना भी रट लीजिए आपको याद नहीं होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका बुक में आंसर लिखा गया, मुख्य नदी तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था है जिसमें नदियां एक दूसरे से मिलकर एक दिशीय प्रवाह मार्ग बनाती है, ठीक है। ये कुछ समझ में नहीं आया ना, अब समझ में आ जाएगा, ठीक है। मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूं, ठीक है। अब मान लीजिए एक नदी, पहले आपको समझना जरूरी है कि आखिर अपवाह क्या है, उसके बाद तंत्र समझेंगे, ठीक है। पहले समझ लीजिए कि एक नदी है, ये क्या है? एक नदी है। एक नदी जब निश्चित मार्ग पर बह रही है तो इसी को हम कहते हैं प्रवाह कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रवाह कहते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये नदी प्रवाह हो रही है, यानी हम इसे क्या कहेंगे? अपवाह कहेंगे। क्या कहेंगे दोस्तों? अपवाह कहेंगे। और इसके बाद याद रखिएगा, एक नदी बह रही है और उस नदी के साथ जब बहुत सारी सहायक नदियां, ठीक है, बहुत सारे क्या दोस्तों, सहायक नदियां ऐसे, ठीक है, आप जानते हैं वो एक नदी बहती है और उसके साथ बहुत सारी सहायक नदियां आकर मिलती है, ठीक है। तो इस प्रकार नदियों का क्या बनता है? एक जाल टाइप का बनता है। एक नदियों का क्या बनता है दोस्तों? जाल बनता है, ठीक है। और नदियों के इसी जाल को हम क्या कहते हैं? अपवाह तंत्र कहते हैं। और इसी नदियों के जाल को हम क्या कहते हैं? अपवाह तंत्र कहते हैं, ठीक है। अब आंसर को थोड़ा देखिए, यहां पे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है।
अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली मुख्य नदी, ठीक है, कोई मुख्य नदी एग्जाम्पल के थ्रू से मैं अभी बताऊंगा, ठीक है, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं, मैं एक थोड़ा सा फिगर के थ्रू से आपको समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पे हम लोगों ने एग्जाम्पल के लिए लिया है क्या, सिंधु नदी को। किसको लिया है, सिंधु नदी, ठीक है। यहाँ सिंधु नदी जो है अपवाहित हो रही है, आप देख रहे हैं कहां से निकलती है, आपका तिब्बत, ठीक है। ये नदी तिब्बत से बहते हुए आपका यहाँ पे सीधा चले जाती है, भारत से होते हैं पाकिस्तान, ठीक है। तो यहाँ सिंधु नदी जो कि अपवाहित हो रही है, एक निश्चित मार्ग पर क्या हो रहा है दोस्तों, आप ये देख रहे हैं बह रही है, एक निश्चित मार्ग पर क्या हो रहा है, बह रही है। और इस नदी के साथ बहुत सारी छोटी मोटी नदियां आकर इस मुख्य नदी के साथ क्या हो रहा है दोस्तों, मिल रही है। देख रहे हैं आप यहाँ पे झेलम नदी, उसके बाद आपका चेनाब, रावी, ब्यास, ये सब सतलज, ये सभी नदियां आकर इस मुख्य नदी जो है सिंधु नदी से आकर क्या हो रहा है, मिल रही है, ठीक है। इसके कारण दोस्तों क्या बन रहा है, यहाँ पे नदियों का एक जाल बन रहा है। क्या बन रहा है दोस्तों, नदियों का एक जाल बन रहा है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, अपवाह तंत्र कहते हैं। तो फुल एक्सप्लेनेशन के साथ आपको एक एक चीज समझाया जाएगा, जिसके बाद आपको क्वेश्चन को रटने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं पड़ेगी, ठीक है। एक नंबर वाला क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए आप जो है डायरेक्ट उसी आंसर को लिखिएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन बढ़ा के पूछे, ठीक है, तो उसमें आप इस आंसर को लिखने के साथ आप ये वाला जो मैंने फिगर बताया इसको आप बना दीजिएगा, तो आपको जो है फुल मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ लेकिन यहाँ पे वन मार्क्स में पूछा है तो बस आपको यही आंसर लिखना है। कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए, कैसे भी घुमा के क्वेश्चन पूछा जाए आप लोग फंसिएगा नहीं, ठीक है। तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आ रहा है और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं डिटेल से एक एक टॉपिक को आपको पढ़ाऊं, ठीक है, क्योंकि मेरा ज्योग्राफी फेवरेट सब्जेक्ट है दोस्तों, ठीक है, और इस सब्जेक्ट को अगर मैं स्टार्ट किया पढ़ाने के लिए तो आप लोग को कोई भी टेंशन होने वाली बात नहीं है, बशर्ते कि आप लोग प्लीज जो है इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। वीडियो का लाइक टारगेट है दोस्तों 200, अगर 200 लाइक्स हो जाती है तो मैं तय मानिए एक एक टॉपिक को डिटेल के साथ आप लोग को जो है वीडियोस लाऊंगा, जिसके बाद आप लोग का ज्योग्राफी में जो फुल मार्क्स आने से कोई भी रोक नहीं सकता है, ठीक है, ये मेरा दावा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा गया है, बांगर क्या है, ठीक है, what is बांगर। तो बांगर जो है आप लोगों ने पढ़ा होगा क्लास एट में भी। बांगर क्या होता है दोस्तों, पुराना जलोढ़ मृदा होता है जिसका जमाव बाढ़ पीड़ित मैदानों से क्या होता है दोस्तों, दूर होता है, और यह दोस्तों जो होता है बहुत कम उपजाऊ वाला मृदा होता है, ठीक है। तो यह क्या होता है, पुराना जलोढ़ मृदा होता है जिसका जमाव क्या होता है दोस्तों, बाढ़ पीड़ित मैदानों से दूर होता है, और यह क्या होता है दोस्तों, कम उपजाऊ होता है। तो इसको ही आपको आंसर में लिखना है। हालांकि ये क्वेश्चन आगे क्वेश्चन में भी पूछा गया है, बांगर और खादर में अंतर क्या है, ठीक है, उसमें हम लोग इसके बारे में कंप्लीट अभी समझने वाले हैं, तो अंत तक जरूर इस वीडियो को देखिएगा, एक एक चीज को आपको डिटेल में बताया जाएगा। वीडियो थोड़ा लंबा बनने वाला है तो आप लोग टेंशन मत लीजिए, आप लोग वीडियो देखिए और वीडियो देखते देखते आपको जो है हर एक चीज कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएगा और आपको रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलिए आगे क्वेश्चन को देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव देख सकते हो दोस्तों, क्या पूछा गया, भारत की अक्षांश एवं देशांतरीय विस्तार लिखे। तो आंसर में क्या लिखेंगे दोस्तों, भारत की मुख्य भूमि आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। भारत का देशांतरीय विस्तार का बात करें तो अड़सठ डिग्री सात मिनट से पूर्वी देशांतर से लेकर संतानवे डिग्री पच्चीस पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। दोस्तों इसको हम लोग ऐसे नहीं समझ पाएंगे, इसको आप लोगों को फिगर में समझना जरूरी है। सबसे पहले आप लोग को याद रखना जरूरी है दोस्तों कि अक्षांश किसे कहते हैं, देशांतर किसे कहते हैं। तो आप जो है ये मेरा अर्थ है और इस अर्थ में हम लोगों ने काल्पनिक रेखा माना जिसे हम कहते हैं अक्षांश रेखा, इस तरह से, ठीक है। ये जीरो डिग्री से लेकर जो है आपका ऊपर की तरफ नब्बे डिग्री तक है और यहाँ भी जो है जीरो डिग्री से लेकर यहाँ नीचे की तरफ भी नब्बे डिग्री तक है। तो ऊपर की तरफ जो है ये आपका उत्तरी गोलार्ध है, उत्तरी गोलार्ध में जो अक्षांश रेखा है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये जो अक्षांश रेखा है यहाँ पे मेरा भारत भी स्थित है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे हमारा भारत भी जो है यहाँ पे स्थित है। अब यहाँ जो मान लेते हैं हम लोग का इंडिया स्थित है दोस्तों, तो इंडिया जो है उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक है, यानी कहें तो उत्तरी अक्षांश में स्थित है, ठीक है। तो उत्तरी अक्षांश में स्थित है तो हमने क्या लिखा है आठ डिग्री, यहाँ जीरो डिग्री है तो ऑफकोर्स यहाँ कितना होगा आठ डिग्री चार मिनट से लेकर आपका सैंतीस डिग्री छह मिनट तक जो है इंडिया यहाँ पे है, याद रखिएगा, ठीक है। ये है आपका अक्षांशीय विस्तार, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग जान लेते हैं कि देशांतर किसको कहते हैं, ठीक है। तो देशांतर आप लोग जानते हैं इस तरह से हम लोग का अर्थ है और ये जो रेखाएं इस तरह से है इसको हम देशांतरीय विस्तार कहते हैं। और देशांतर का बात करें यहाँ जीरो डिग्री से लेकर वो किधर है दोस्तों, ये आपका पश्चिम हो गया और इधर आपका हो गया पूर्वी देशांतर, ठीक है। ये आपका पश्चिमी देशांतर है और ये आपका पूर्वी देशांतर। तो भारत जो है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं भारत कहाँ से कहाँ तक है दोस्तों, पूर्वी देशांतर जो है आपका अड़सठ डिग्री से लेकर कहाँ तक, अड़सठ डिग्री से लेकर आपका संतानवे डिग्री तक है, ठीक है। तो वही आंसर में लिखा गया दोस्तों। इसे अब हम लोग मैप से समझ लेते हैं ताकि आप लोग को दिक्कत ना पड़े। तो इसे हम लोग कहते हैं ऐसे जो लंबवत रेखाएं हैं इसको हम क्या कहते हैं, अक्षांश रेखा कहते हैं। और इधर से जो आपका ऐसे लंबवत रेखा है उसे हम क्या कहते हैं, देशांतर रेखा कहते हैं, ठीक है। तो भारत जो है कितना डिग्री से कितना डिग्री के अक्षांशीय विस्तार के बीच स्थित है आपने देखा, आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है, ठीक है। अगर देशांतरीय विस्तार का बात करें दोस्तों तो देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर से लेकर आपका संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है। आप लोगों को मैप से भी ये चीज क्लियर हो गया है, ठीक है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मैं जो इस पर एक कंप्लीट वीडियो लेके आऊं, अक्षांश देशांतर, ठीक है, इंडिया का मैप में कैसा किसका लोकेशन है, तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं जरूर इस पर भी वीडियो बनाऊंगा। हालांकि वीडियो काफी लंबा हो जाएगा, इस क्वेश्चन में जितना पूछा गया था मैंने उतना आप लोग को समझा दिया, ठीक है। तो आप लोग इस तरह से इसको याद रख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस तरह से जो आप लोग आंसर में लिख दीजिएगा यहाँ पे कि भारत की मुख्य भूमि आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है तथा भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से लेकर जो है आपका पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। ये आपको आंसर लिखना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स काफी फेमस क्वेश्चन और कई बार आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए, चाहे वो आपका यूपीएससी एग्जाम हो या कोई भी जनरल कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, उसमें ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ठीक है। तो दोस्तों सारगेसो सागर क्या है यहाँ पे पूछा गया है, तो इसको समझने से पहले हमको विश्व मानचित्र देखना पड़ेगा। आप जानते हैं इसको हम क्या कहते हैं, ये है आपका उत्तरी अमेरिका यानी नॉर्थ अमेरिका और ये हो गया आपका साउथ अमेरिका। ये क्या हो गया, साउथ अमेरिका यानी दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। यहाँ पे उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के पास आपको एस आकृति में एक महासागर दिखाई देता है, जिसे हम क्या कहते हैं, अटलांटिक महासागर, जिसे क्या कहते हैं, अटलांटिक महासागर। और यहाँ का एरिया जो आप देख पा रहे हैं ये है आपका मैक्सिको की खाड़ी है। अब दोस्तों हम लोग को ये सारगेसो समझने के लिए सबसे पहले यहाँ देखना होगा इसका लोकेशन, ठीक है। तो अटलांटिक महासागर के पश्चिम तरफ और आपका मैक्सिको खाड़ी के पूर्वी तरफ जो ये आप सागर देख पा रहे हैं यही है आपका सारगेसो सागर। यही क्या है दोस्तों, सारगेसो सागर। तो दोस्तों इसका आंसर हम लोग कैसे लिखेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं। आंसर में लिखना है आपको सारगेसो सागर उत्तरी अटलांटिक महासागर में 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश, कितना दोस्तों, 20 डिग्री से 40 डिग्री उत्तरी अक्षांश, ठीक है, तथा 35 डिग्री से 75 डिग्री जो है आपका पश्चिमी देशांतर, 35 डिग्री से 75 डिग्री क्या पश्चिमी देशांतर के मध्य चारों ओर प्रवाहित होने वाली जलधाराओं के मध्य स्थित शांत एवं स्थिर जल क्षेत्र को सारगेसो सागर कहा जाता है। देखिए क्षेत्र लिखा गया दोस्तों यहाँ पे, अभी मैं बताऊंगा क्यों यहाँ पे क्षेत्र लिखा गया, जल क्षेत्र का बात किया है, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं, सारगेसो सागर कहते हैं, ये आपको लिखना है, ठीक है। अब दोस्तों ऐसा क्यों कहा गया है इसके बारे में भी यहाँ पे समझ लीजिए। देखिए ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि अटलांटिक महासागर में एक जगह सारगेसो जो है यह सागर नहीं है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों आप सही सुन रहे हैं, इसलिए यहाँ पे क्षेत्र लिखा गया था, ठीक है। अटलांटिक महासागर में एक जगह सारगेसो है जो कि यह सागर नहीं है, यहाँ शैवाल पाया जाता है। क्या पाया जाता है दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे क्या पाया जाता है दोस्तों, शैवाल पाया जाता है, जिसे एल्गी यानी समुद्र में तैरता रहता है, जो कि जिसे हम लोग सारगेसम नाम से जानते हैं। इस, इस शैवाल को किस नाम से जानते हैं दोस्तों, सारगेसम शैवाल के नाम से जानते हैं, जो समुद्र में तैरता रहता है, जो बहुत लंबा, ठीक है, घास पाए जाते हैं। यहाँ पे बहुत लंबे लंबे घास पाए जाते हैं और इस घास वाले एरिया को शैवाल वाले क्षेत्र के नाम से रखा गया है, जिसका नाम है सारगेसो सागर। इसी घास वाले क्षेत्र का नाम रखा गया है क्या, सारगेसो सागर। तो इससे पता चलता है कि यह एक्चुअली में दोस्तों ये क्या है, सागर नहीं है। ये जो आप देख पा रहे हैं ये क्या है, एक्चुअली में सागर नहीं है, बल्कि सागर का वह हिस्सा है जहां सारगेसम नामक क्या पाया जाता है, शैवाल पाया जाता है। सारगेसम नाम का क्या पाया जाता है, शैवाल पाया जाता है दोस्तों, ठीक है। सारगेसो दुनिया का एकमात्र ऐसा सागर है दोस्तों, ये जो आप सागर देख पा रहे हैं, दुनिया का एकमात्र ऐसा सागर है जो जमीन से कोई भी इसकी सीमा टच नहीं करता या जमीन का कोई भी ऐसा सीमा जो है इसको छूता नहीं है। यहाँ पे देख पा रहे हैं कहीं किसी भी तरह से, चाहे आप उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम कहीं से भी देखें, इसका जमीन से ये एरिया कहीं भी टच नहीं करता है, ठीक है। तो सारगेसो सागर दुनिया का एकमात्र ऐसा सागर है दोस्तों जो जिसका जो है जमीन से कोई भी सीमा नहीं छूता है, ठीक है। और इसी सागर के पास जो है ठंडी जलधाराएं आती है जिसे आप कहते हैं क्या, लिब्राडोर। क्या कहते हैं दोस्तों, यहां से ठंडी जलधाराएं आती है जिसे हम क्या कहते हैं, लिब्राडोर की जलधारा कहते हैं, ठीक है। सारगेसो सागर को ठंड के दिनों में पूरी तरह से ये लिब्राडोर की जलधारा क्या करता है, बर्फ से ढक देती है दोस्तों। बर्फ के टुकड़ों से क्या करती है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये पूरा बर्फ से क्या होता है, पूरा बर्फ से एरिया ये भर जाता है दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों याद रखिएगा कि सारगेसो सागर में ही जो है अप्रैल 1912, डेट याद रखिएगा, अप्रैल 1912 में टकरा गया था टाइटेनिक जहाज। जी हाँ दोस्तों, ये टाइटेनिक जहाज जो है टकरा गया था और यह डूब भी गया था। इस पर एक मूवी भी बना था जो कि आप लोगों में से बहुत सारे स्टूडेंट ने देखा भी होगा, ठीक है। तो ये जो है काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, और इस चीज को आप लोग हमेशा कॉन्सेप्ट वाइज क्लियर रखिएगा, वरना आपको ये याद होने वाला नहीं था, ठीक है। इसलिए मैंने फिगर वाइज आप लोग को एक एक चीज जो है डिटेल से समझाने का कोशिश किया है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन देख सकते हैं क्या पूछा गया, जल संभर से आप क्या समझते हैं, ठीक है, what do you understand by watershed. ये क्वेश्चन आप लोगों ने जो है सिक्स सेवन एट में भी पढ़ा होगा, तो बहुत सारे स्टूडेंट पढ़े होंगे तो उनका आंसर देने में कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। ये आंसर कैसे लिखेंगे दोस्तों, जल संभर प्रबंध से तात्पर्य मुख्य रूप से धरातलीय और भौम जल साधनों के दक्ष प्रबंधन से है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे याद रखिएगा ये जो भौम जल लिखा गया है इसी को हम भूगर्भिक जल भी कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, भूगर्भिक जल। जैसे आपका क्या भूगर्भिक जल में आपका क्या आता है, तालाब, कुआं, ये सब क्या है, भूगर्भिक जल के स्रोत है, ठीक है। तो इसके अंतर्गत जो हम लोग क्या कहते हैं, बहते जल को रोकना और विभिन्न विधियों, ठीक है, अलग अलग टेक्निक्स के द्वारा तालाब, पुनर्भरण, कुआं आदि द्वारा भौम जल को क्या करते हैं, संचयन और पुनर्भरण करना इसमें शामिल होता है, ठीक है। तो दोस्तों जलीय स्रोत तो आप लोगों ने जाना, आप लोग जानते भी होंगे, एक होता है धरातलीय जल, एक होता है भूगर्भिक जल जिसे हम भौम जल कहते हैं। धरातलीय जल जो होता है उसमें आप क्या करते हैं, बहते जल को आपको रोकना रहता है। जैसे आप नदी, ठीक है, आप क्या करते हैं, नदी और झील के, झील के जो पानी को उसको एक जगह कलेक्ट करने के लिए कहीं ना कहीं आप उसको रोकने की व्यवस्था करते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों भूगर्भिक जल यानी भौम जल क्या कहते हैं, इसमें जमीनी अंतस्रवण जैसे आपका हो गया तालाब हो गया, पुनर्भरण जमीन के अंदर के पानी जैसे कुआं और डोभा के माध्यम से जो है आप पानी को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं, ठीक है। इन दोनों के द्वारा धरातलीय जल और भूगर्भिक जल, इन दोनों के द्वारा पानी को भूमि के अंदर भूगर्भिक जल को कम ना होने देना, यानी जल स्तर को बचाए रखना या उसका कुशल प्रबंधन करना ही क्या कहलाता है, जल सरबन संभर प्रबंधन कहलाता है। क्या कहलाता है, जल संभर प्रबंधन कहलाता है। ठीक है, याद रखिएगा, इसका कुशल प्रबंधन, वाटर मैनेजमेंट का जो कुशल प्रबंधन जो होता है उसे हम क्या कहते हैं, जल संभर प्रबंध कहते हैं, प्रबंधन कहते हैं, यानी वाटर शेडेड कहते हैं। ठीक है, इस चीज को आप लोग याद रखिएगा। ये आप लोग जो है अपने आसपास भी, अब जो गांव के गांव घर में रहने वाले स्टूडेंट हैं, मैं भी गांव का ही एक स्टूडेंट हूं, तो दोस्तों आप लोग ये सभी चीज आप लोग अपने आसपास में जरूर देखे होंगे। ठीक है, किस तरह से पानी को स्टोर किया जाता है, तो ये जो आप लोग अपने वर्ड में भी बना के इसको आंसर को लिख सकते हैं, आप लोग को अच्छा मार्क्स मिल जाएगा। ठीक है, तो मैंने इस तरह से आंसर को लिखा है कि आप लोग का जो अगर लघु उत्तरीय में भी पूछे या अति लघु उत्तरीय में भी पूछे, दोनों में आपका काम आ जाएगा। ठीक है, इसे अपने स्तर से आप आ, बना के लिख सकते हैं। ठीक है, लॉन्ग में भी पूछे तो आप बढ़ा के एग्जाम्पल को डिफाइन करके आप अपने स्तर से भी इसको बना के लिख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया। अब जो हम लोग का ये जो टॉपिक था अभी तक हम लोगों ने जो वो जाना वो था आपका वन मार्क्स वाले क्वेश्चन, उसमें पांच ही क्वेश्चन का आंसर देना था, लेकिन मैंने सभी का आंसर जो है एग्जाम्पल के साथ एकदम टू the point आप लोग को समझा दिया। अब हम लोग आते हैं सेक्शन बी में, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर एट से लेकर फोर्टीन तक है। इसे क्या कहेंगे हम लोग, लघु उत्तरीय प्रश्न। ठीक है, यानी आपका शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है। ठीक है, एट एट से लेकर आपका फोर्टीन तक। इसका जो आपको इसमें से आपको जो है पांच ही प्रश्नों के उत्तर देना है और अधिकतम मैक्सिमम जो आपका लिमिट दिया गया वर्ड्स का वो 50 वर्ड्स में ही आपको आंसर को देना है। और हर एक क्वेश्चन के लिए आपको कितना अंक मिलेगा दोस्तों, थ्री अंक मिलेगा। ठीक है, यानी फाइव इंटू थ्री इस क्वेश्चन में आपको जो है इस सेक्शन से आपको पंद्रह नंबर एग्जाम में मिलने वाले हैं। तो इसको आप लोग बहुत ही ध्यान से एक एक चीज को समझ के समझते चलिए। ठीक है, तो सबसे पहला आपके पास क्वेश्चन आ रहा है और इससे इजी क्वेश्चन तो हो ही नहीं सकता दोस्तों। क्या पूछा गया, पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है, क्लास सिक्स का क्वेश्चन है। ठीक है, आंसर क्या लिखेंगे, पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि सतह का लगभग इकहत्तर प्रतिशत हिस्सा पानी से ढका हुआ है, आप लोग जानते हैं। ठीक है, जिसे अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी नीले रंग का क्या होता है दोस्तों, दिखाई पड़ती है। पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है दोस्तों जिसे ज्ञात किया गया है कि उसमें पानी का अस्तित्व है। ठीक है, पृथ्वी एक ऐसा ग्रह है जिसमें मालूम चला है कि यहाँ पे पानी का अस्तित्व है और जहाँ पानी है वहाँ जीवन संभव है। ठीक है, इसलिए पृथ्वी पर ही जो है अन्य ग्रहों की अपेक्षा पृथ्वी पर जीवन पर्याप्त पाया गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये आपका यहाँ पे इस आंसर को आप लोग बना के लिख सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग और भी इसमें कुछ वर्ड्स जोड़ सकते हैं, लेकिन आपको 50 शब्द में ही लिमिट दिया गया, तो आपको इसी तरह से आंसर को लिखना है। ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या पूछा गया दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं कि पारिस्थितिकी से आप क्या समझते हैं, what do you understand by ecology. तो दोस्तों ये क्लास सेवन में भी आप लोगों ने पढ़ा है। पारिस्थितिकी शब्द अंग्रेजी शब्द इकोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों ओइकोस और लॉजी से मिलकर बना है। ठीक है दोस्तों, इसको आप बहुत सारे स्टूडेंट जो क्या करेंगे नेट से खोज के दो चार लाइन में लिख देंगे, जिससे आपको तीन मार्क्स नहीं मिलने वाला दोस्तों। ये तीन मार्क्स में आपको पचास शब्द मैक्सिमम आपको लिखना ही पड़ेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा ये जो है आपका ग्रीक शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, ओइकोस और लॉजी से मिलकर बना है। ओइकोस का अर्थ होता है घर तथा लॉजी का अर्थ होता है विज्ञान या अध्ययन, ठीक है। शाब्दिक अर्थ के अनुसार पृथ्वी पर पौधे, मनुष्य, जंतु, सूक्ष्म जीवों के घर के रूप में अध्ययन है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, पौधे, मनुष्य, जंतु व सूक्ष्म जीवों के घर के रूप में अध्ययन, ठीक है। एक दूसरे पर आश्रित होने के कारण ये एक साथ रहते हैं। जर्मन अर्थशास्त्री जो थे अर्नेस्ट हेकल, इनका नाम तो हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। इन्हें जो पारिस्थितिकी के जनक के रूप में कहा जाता है, जिन्होंने सर्वप्रथम जो है 1869 में जो है आइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। इसे ही जो पारिस्थितिकी ज्ञाता या पारिस्थितिकी के जनक के रूप में जाना जाता है। दोस्तों याद रखिएगा, जीवधारियों, जैविक व अजैविक भौतिक पर्यावरण के घटकों के पारस्परिक संपर्क के अध्ययन को ही जो है पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। अतः जीवधारियों का आपस में व उनका भौतिक पर्यावरण से अंतर्संबंध का वैज्ञानिक अध्ययन ही क्या कहलाता है, पारिस्थितिकी कहलाता है, ठीक है। दोस्तों इस चीज को आप लोग याद कर लीजिएगा, अच्छे से लिखिएगा ताकि आपको फुल मार्क्स मिल जाए। इसी तरह से टू द पॉइंट बना के लिखना है दोस्तों, ठीक है। तो क्योंकि ये आप जूनियर क्लास के स्टूडेंट नहीं है कि आप जो वर्ड आया आप लिख दिया आपको फुल मार्क्स मिल गया, ठीक है। आप इलेवेंथ के स्टूडेंट है, आप लोगों ने जियोग्राफी रखा है और आगे चल के आप लोग भूगर्भ शास्त्री जरूर बनिएगा एक दिन, ठीक है। इसी वजह से तो आप लोगों ने बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस जियोग्राफी को रखा होगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग विषय है दोस्तों, अगर आप लोग डिटेल में समझिएगा, ठीक है। आपको जियोग्राफी से जरूर एक बार प्यार हो जाएगा अगर आप लोग रेगुलर क्लासेस में रहे तो जो है आप लोग को डेफिनेटली होने वाला है। तो आप लोग से निवेदन है कि आप लोग वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, प्लीज शेयर कीजिए ताकि मुझे मोटिवेशन मिल सके दोस्तों और मैं जल्द से जल्द आप लोग के लिए वीडियोस ला पाऊँ। उसके बाद पूछा गया जैव मंडल से आपका क्या तात्पर्य है। दोस्तों ये भी क्वेश्चन जो है काफी इजी क्वेश्चन है। जैव मंडल पृथ्वी की वह परत है जहां जीवन मौजूद है, सीधा सीधे वर्ड में लिखना है। जीव मंडल का बात करें या जैव मंडल का बात करें तो वह पृथ्वी का परत जहां पे जीवन मौजूद है। यह परत समुद्र तल से 10 किलोमीटर तथा समुद्र से 9 किलोमीटर की गहराई तक फैला हुआ है। जैवमंडल चार परतों में से एक है जो पृथ्वी में पृथ्वी को स्थल मंडल यानी चट्टान, जल मंडल जल और वायुमंडल वायु के साथ क्या करता है दोस्तों, घेरती है। यह सभी पारिस्थितिकी तंत्र का ही क्या है, योग है। तो इसको भी आप लोग का ऐसे वर्ड्स बना के इसको आंसर को लिखना है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 देख सकते हैं, क्या पूछा गया, नदियों के किन्हीं पांच महत्व को लिखें, ठीक है। तो यहाँ पे नदियों के पांच महत्व लिखने के लिए बोला गया है। तो आप में से बहुत से स्टूडेंट होंगे जिनके नजदीक में जो है नदी पड़ती होगी या कभी ना कभी आप लोग नदी गए होंगे। तो जिस नदी के पास आपका घर होगा या जिस नदी में आप लोग घूमे होंगे उसके बारे में नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो पांच महत्व लिखने बोला कि इसे आप लोग अपने शब्दों में भी लिख सकते हैं। आप लोग जानते हैं नदियां चाहे सामाजिक कहें, आर्थिक कहें या वैज्ञानिक या अन्य कई रूपों में जो है वो सहायक मानी जाती है। यह पॉइंट बना के आप लिख सकते हैं। नदियां हमें क्या करती है, सबसे पहले नदियां हमें जल प्रदान करने के साथ साथ शुद्ध वातावरण भी देती है, यह भी पॉइंट बना के लिख सकते हैं। अगला लिखा गया नदियों से खेत के लिए सिंचाई का पानी, यानी बहुत सारा आप देखे होंगे जिसका घर आसपास नदी के पास होगा उन लोग को जो है खेती बाड़ी के लिए जो है पानी का कोई दिक्कत नहीं होता, यानी सिंचाई की व्यवस्था उन लोग के पास पानी जो है पर्याप्त उपलब्ध होती है नदी से, ठीक है। पानी जो है पीने के लिए भी ये नदी का पानी अधिकतर साफ होता है। जीवन निर्वाह के लिए लोग क्या करते हैं, नदी पे ही मछली पालन का काम करते हैं, मछली पालन से रोजगार प्राप्त करते हैं और अन्य कई स्वरोजगार प्राप्त करते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों चार नंबर पॉइंट में लिखना है, बड़ी नदियों का उपयोग क्या किया जाता है, जल परिवहन के रूप में किया जाता है। आप लोग देखे होंगे कि बड़े-बड़े नदियों में जो है नाव चलते हैं, उससे क्या करते हैं, इधर से उधर ले आ जाने में लोगों को क्या मिलता है, उससे रोजगार भी मिलता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगला जो है पॉइंट है क्या, नदियां जो है खेती के लिए लाभदायक उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी का उत्तम स्रोत होती है, ठीक है। आप लोग जानते हैं नदियां अगर बह के जहां से भी आएगी एक जगह से दूसरे जगह, तो वहां से जरूर उपजाऊ मिट्टी लेके आती है। तो यहाँ पे आंसर में भी आप लिखिएगा, नदियां खेती के लिए लाभदायक उपजाऊ मिट्टी, कौन सा मिट्टी लेके आती है, जलोढ़ मिट्टी के लिए सर्वोत्तम स्रोत होती है। तो इस तरह से आप लोग पांच पॉइंट अपने वर्ड्स में भी बना के लिख सकते हैं। आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग के नजदीक में कौन सा नदी है, ठीक है, और उस नदी की खासियत क्या है, नीचे जरूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्या पूछा गया है, ये भी क्वेश्चन कई बार आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है, लेकिन लिखने का तरीका आपको चेंज करना पड़ेगा। मैं बार-बार बताता हूं स्टूडेंट्स को कि लिखने का तरीका चेंज कीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं ना कि जो अंतर करने देते हैं वो डायरेक्ट अंतर करके बता देते हैं, लेकिन ऐसा लिखना आप लोग के लिए जो है फुल मार्क्स नहीं देगा। लिखने का तरीका क्या है, क्वेश्चन पूछा गया बांगर और खादर में अंतर, ठीक है, तो डायरेक्ट क्या करेंगे, इधर बांगर इधर खादर और डायरेक्ट अंतर कर देते हैं स्टूडेंट। ऐसा तरीका बिल्कुल गलत है। अगर आपका तीन नंबर है ना दोस्तों तो आपको एक ही मार्क्स मिलेगा अगर उस तरह से लिखते हैं। जैसे मैं बता रहा हूं ऐसे लिखिएगा तो आपको थ्री में थ्री मिलेगा, ठीक है। अगर ये फाइव मार्क्स में भी पूछे जाते हैं तो आपको जरूर नंबर अच्छा मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले जब भी किसी चीज का अंतर करते हैं तो अंतर का आधार लिखिए, फिर उन दोनों का नाम लिखिए, ठीक है। तो अंतर का आधार में सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, अर्थ लिखते हैं। क्या लिखते हैं, उसका मीनिंग लिखते हैं दोनों का। तो बांगर का अर्थ क्या होता है दोस्तों, पुरानी जलोढ़ मृदा को हम क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं, ठीक है। पुरानी जलोढ़ मृदा को हम क्या कहते हैं, बांगर कहते हैं। और नई जलोढ़ मृदा को क्या कहते हैं हम लोग, खादर कहते हैं, याद रखिएगा। देखिए उर्वरा शक्ति जो होता है ना, इसकी उर्वरा शक्ति जो है खादर की तुलना में कम होता है। बांगर का जो है खादर की तुलना में क्या होता है, कम होता है। लेकिन ये नई मिट्टी होती है दोस्तों, और इसकी जो है उर्वरा शक्ति बांगर के तुलना में इसलिए अधिक भी होती है। इसका अगर मिट्टी की प्रकृति का बात करें, ठीक है, तो इसकी मिट्टी में जो कंकड़ एवं कैल्शियम कार्बोनेट से युक्त होता है। ये जो होता है बांगर जो है कंकड़ और कैल्शियम कार्बोनेट से युक्त होता है, इसलिए जो है ये मिट्टी काफी ज्यादा उपजाऊ नहीं होता है दोस्तों, ठीक है। और ये मिट्टी रेतीली टाइप की होती है, इसलिए थोड़ा ये उपजाऊ अच्छी होती है, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों अगला जो है आपका स्थान की अगर बात करें तो ये आप देखिएगा दोस्तों कि ये जो बांगर मिट्टी मिलता है ना अधिकतर ये नदी से दूर ऊंचे स्तर के मैदान पर मिलता है, ठीक है। नदी जो है आप जानते हैं कि जमीनी स्तर से नीचे होता है, ठीक है, और जमीनी स्तर से अगर ऊपर वाला एरिया जो होता है वहां पे जो मिट्टी का लेवल मिलता है, तो यहाँ साफ साफ आप लिखिएगा यह नदी से दूर ऊंचे स्तर के मैदान में पाया जाता है, वो है आपका बांगर, ठीक है। और यह नदी के साथ नदी के साथ डेल्टा तथा बाढ़ निर्मित मैदान क्षेत्र में ये पाया जाता है, ठीक है, यानी नदी के आसपास का क्षेत्र में पाया जाता है। मैंने अभी नदी वाला जो टॉपिक बताया उसी में आप लोग को ये चीज समझाया, ठीक है। तो इस तरह से आपका थ्री मार्क्स का था, चार पॉइंट लिखे, तीन पॉइंट भी लिखिएगा तो आपको नंबर मिलेगा। लेकिन जैसे मैंने पैटर्न बताया इसी पैटर्न पे आंसर को लिखा कीजिएगा, तभी आपको जो है दोस्तों फुल मार्क्स मिलेगा, वरना टीचर जो है आपको फुल मार्क्स नहीं देने वाले, क्योंकि आप इलेवेंथ के स्टूडेंट ना कि आप फोर फाइव के स्टूडेंट है, ठीक है। तो इसको आप लोग सोच के समझ के कीजिएगा, नोट डाउन करते चलिए और साथ साथ जो है प्रैक्टिस करते चलिए। जैसे ही आज ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको ये सारा आंसर्स याद भी हो जाना चाहिए, क्योंकि मैंने एक एक चीज को आप लोग को डिटेल के साथ बताया है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या पूछा गया है, समुद्र जल की लवणता से आप क्या समझते हैं? पूछा गया समुद्र जल की लवणता से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो समुद्र जल लवणता, लवणता शब्द जो है जिसका उपयोग समुद्री जल में घुले हुए नमक की मात्रा को निर्धारित करने में किया जाता है, आप सभी जानते हैं। इसका परिकलन जो है एक हजार ग्राम, एक किलोग्राम समुद्री जल में जो है घुले हुए नमक ग्राम की मात्रा द्वारा किया जाता है, ठीक है। इसे प्रायः एक हजार भाग प्रतिशत पीपीटी के रूप में क्या किया जाता है, व्यक्त किया जाता है। लवणता समुद्री जल का एक महत्वपूर्ण गुण है, आप सभी जानते हैं। कभी आप लोग समुद्र गए होंगे या पुरी गए होंगे घूमने, तो आपका जो उसका ढेव आता है तो उसका ढेव जो लिया होगा उसका मुंह को जो देखिएगा दोस्तों, वो मुंह पूरा क्या हो जाता है, नमकीन हो जाता है, ठीक है। तो इसमें जो बात करें लवणता का दोस्तों, चौबीस दशमलव सात प्रतिशत की लवणता के खारे जल को समांकित करने की उच्च सीमा माना गया। कितना प्रतिशत याद रखिएगा, चौबीस दशमलव सात प्रतिशत, ठीक है। औसत समुद्री जल जो है पैंतीस, औसत समुद्री जल समुद्री लवणता जो है पैंतीस हजार है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसका अर्थ है कि एक किलोग्राम जल में पैंतीस ग्राम लवण की मात्रा का होना। अगर एक किलोग्राम जल होगा तो उसमें दोस्तों पैंतीस पैंतीस ग्राम क्या होगा, आपका लवण ही होगा, यानी नमक की मात्रा ही होगा, ठीक है। समुद्री लवणता जो है आपका सतहत्तर पॉइंट आठ प्रतिशत केवल सोडियम क्लोराइड के कारण होता है। किस कारण होता है दोस्तों, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। ये लिखना जो आपको डेटा दिया जा रहा है ना दोस्तों, इस क्वेश्चन में काफी ज्यादा डेटा है, यानी इस क्वेश्चन को आप लोगों को समझना भी है, लिखना भी है और याद भी रखना है, क्योंकि इसमें आपका आंकड़ा दिया गया है, ठीक है। और इसमें एक चीज तो जरूर लिखिएगा, ये वाला समुद्री लवणता का सतहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत केवल सोडियम क्लोराइड के कारण ही जो है आपका लवणता पाया जाता है, ठीक है। कितना, सतहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत केवल सोडियम क्लोराइड के कारण ही जो है समुद्री जल में लवणता होती है, ठीक है। तो ये खारा पानी होने का कारण यही है, ठीक है। तो इसको आप लोग जो है अभी तुरंत कॉपी में नोट कीजिए, एक दो बार जो है एक बार खुद से बोलिए, वीडियो को दो बार सुनिए, ठीक है। आपको जो है रटना नहीं पड़ेगा, आप खुद अपने वर्ड्स में बना के इसको जरूर लिख लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख सकते हैं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्लास इलेवन के लिए तो वीवीआई है दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, नोट कर लीजिए।
तो दोस्तों पूछा क्या गया, बायोम क्या है? तो बायोम जो है पौधे प्राणियों का एक समुदाय है। किसका? पौधा और प्राणियों का एक समुदाय है जो एक बड़े भौगोलिक क्षेत्र में पाया जाता है। पृथ्वी पर विभिन्न बायोम की सीमा निर्धारण जलवायु व अपक्षय संबंधित तत्व करते हैं। कौन करता है दोस्तों? आपका जलवायु और अपक्षय संबंधी तत्व करते हैं, ठीक है, तत्व करते हैं। अतः विशेष परिस्थितियों में पादप व जंतुओं के अंतर संबंध का कुल योग को ही क्या कहते हैं हम? बायोम कहते हैं, ठीक है। क्या क्या आप ये बताएं कि पादप और जंतुओं के अंतर संबंध का कुल योग को हम क्या कहते हैं? बायोम कहते हैं। इस चीज को याद रखिएगा, ठीक है। इसमें आपका वर्षा का जल, तापमान, आर्द्रता व मिट्टी संबंधी अवयव शामिल होता है। क्या क्या? वर्षा, तापमान, आर्द्रता, मिट्टी संबंधी अवयव शामिल होता है, ठीक है। जीवम के अंतर्गत इसी को हम बायोम कहते हैं, हिंदी में जीवम कहते हैं, ठीक है। याद रखिए, घुमा के क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए मैंने ये वर्ड का यूज किया है। जो बायोम है उसी को हिंदी में जीवम कहते हैं, ठीक है। तो ये जीवम के अंतर्गत किसी महाद्वीप के उन सभी भौगोलिक क्षेत्र के समस्त प्राणियों और पादपों को सम्मिलित किया जाता है जिनकी सामान्य विशेषताएं उस भूभाग में एक जैसी होती है, ठीक है। आप जिस क्लाइमेट में रहते हैं, जिस जगह पे रहते हैं, उस क्लाइमेट में जिस प्रकार के प्राणी या पेड़ पौधे जंतु जो उसमें रह पाते हैं वो सभी किस में आ जाएंगे दोस्तों? बायोम में आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा भी गया है साफ साफ, यहाँ देख सकते हैं, जियोम के अंतर्गत किसी महाद्वीप में उन सभी भौगोलिक क्षेत्र के समस्त प्राणियों पादपों को सम्मिलित किया जाता है जिनकी सामान्य विशेषताएं उस भूभाग में एक जैसी होती है, ठीक है। तो दोस्तों क्या यहाँ पे हम लोग ऐसा किसी भी जंतु को देख पाते हैं जो कि आपके ठंड के प्रदेशों में रहते हैं? नहीं देख पाते हैं ना। यहाँ पे जैसा हम लोग का जहाँ पे हम लोग खास करके झारखंड में, झारखंड का जैसा क्लाइमेट है वैसा ही क्लाइमेट पे जो है यहाँ पे जीव जंतु आपको देखने को मिलेंगे। क्या झारखंड में जो है यहाँ पे पेंगुइन आप देख सकते हैं? नहीं देख सकते, क्योंकि पेंगुइन को क्या चाहिए? ठंडा क्लाइमेट चाहिए, ठीक है। इसलिए वो अटलांटिक जो एरिया है आपका उस तरफ में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि वहां पे उसको ठंड के एरिया में वो उस क्लाइमेट में वो जीवन अपना निर्वाह कर सकते हैं, यहाँ नहीं। तो दोस्तों इस तरह से हम लोगों ने सेक्शन ए और सेक्शन बी कंप्लीट कर लिया। अब दोस्तों हम लोग क्वेश्चन नंबर 15 से लेकर 19 तक जो क्वेश्चन दिया गया है वो आपका दीर्घ उत्तरीय टाइप के क्वेश्चंस दिए गए हैं, यानी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। इसमें से आपको जो है केवल और केवल दोस्तों आपको तीन ही प्रश्नों का उत्तर देना है। मैक्सिमम वर्ड लिमिट दिया गया 150, ठीक है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में आप लोग को हर एक क्वेश्चन के लिए आपको दिया जाएगा कितना अंक दोस्तों, 5 अंक दिए जाएंगे, यानी 5 अंक दिए जाएंगे और क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन है 3, यानी टोटल अंक आपको 15 इसमें भी इस सेक्शन से भी मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इसको भी ध्यान से समझिएगा। हालांकि इसमें 3 ही बोला गया, लेकिन मैं सारे जैसे हर एक सेक्शन से टोटल का बताया, इसमें भी टोटल का ही आंसर बताने वाला हूं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन हम देख सकते हैं क्या पूछा गया है। आप लोग कॉपी में लिखते चलिए दोस्तों, ठीक है।
स्क्रीनशॉट लेना या सुनना और सुनकर छोड़ देना, ये सब आदत अच्छी नहीं है, ठीक है, क्योंकि आप लोग एग्जाम में लिखना है और कॉपी में लिखा हुआ चीज जल्दी याद होता है दोस्तों, ठीक है। दोस्तों लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस का सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि आपको एग्जाम में फाइव मार्क्स दिलाने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया, पारिस्थितिकी संतुलन क्या है, इसके संतुलन असंतुलन को रोकने के उपायों की चर्चा करें। तो दोस्तों इकोलॉजिकल बैलेंस का बात किया तो इसका आंसर में क्या लिखेंगे, किसी परितंत्र या आवास में जीवों के समुदाय में पारस्परिक गतिक सभ्यता की अवस्था ही पारिस्थितिकी संतुलन है। दोस्तों आप जानते हैं कि पहले जो शाकाहारी जीव है वो पेड़ पौधे को खाते हैं और जो मांसाहारी जीव है वो क्या करते हैं, उस जीव शाकाहारी जीव जंतुओं को वो खाते हैं। तो इसी तरह से हम लोग का जो है बैलेंस बना हुआ है, ठीक है। तो यह तभी संभव होता है जब जीवधारी की विविधता कृत विविधता जो है अपेक्षाकृत क्या रहे, अस्थायी रहना चाहिए। बैलेंस क्या होना चाहिए, बना हुआ रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि क्या करे कि जो आपका शाकाहारी जीव है वो भी मांसाहारी बन जाए, ऐसा क्या रह सकता है, बैलेंस नहीं रह सकता है, ठीक है। यानी ये जो विविधता है अपेक्षाकृत क्या होना चाहिए, अस्थायी रहना चाहिए, जैसा है वैसा रहना चाहिए, ठीक है। संतुलन इस बात पर निर्भर करता है कि कुछ प्रजातियों प्रजातियां अपने भोजन व जीवन जीवित रहने के लिए दूसरे प्रजातियों पर क्या करता है, निर्भर रहती है। उदाहरण के लिए आप जानते हैं घास के मैदान मिलते हैं, वहां अधिकतर क्या होते हैं, शाकाहारी जंतुओं की संख्या क्या होती है, अधिक होती है, जहां उन्हें क्या करते हैं, मांसाहारी जीव जो है उन्हें अपना आहार बनाकर खाती है, ठीक है। इस तरह से पारिस्थितिकी संतुलन क्या होता है दोस्तों, बना हुआ रहता है। अब दोस्तों इसका असंतुलन का कारण को भी लिखेंगे, उसके बाद इसको रोकने के उपाय के बारे में भी लिखेंगे। तो सबसे पहले इसको असंतुलन का कारण को आपको लिखना जरूरी है क्योंकि आपका ये फाइव मार्क्स एग्जाम में दिलाने वाले हैं। तो इसका आखिर कारण क्या है, ठीक है। तो इसका कारण सबसे पहले असंतुलन का कारण लिखिए, उसके बाद इसको उपाय को लिखिएगा, ठीक है। तो इसमें असंतुलन का कारण यही है दोस्तों कि नई प्रजातियों का क्या हो रहा है, आगमन हो रहा है, प्राकृतिक विपदाएं मानव जनित कारक है, ठीक है। आप जानते हैं कि जिस तरह से लगातार जनसंख्या भारत की बढ़ती जा रही है, अन्य देशों की जनसंख्या लगातार बढ़ती जा रही है, मानव जितने सुख सुविधाएं ले रहे हैं उस हिसाब से पेड़ों पेड़ पौधों की धड़ल्ले से कटाई करते जा रही है। उसके बाद दोस्तों कटाई होने, वनों की कटाई होने के साथ साथ क्या हो रहा है कि लोग प्लास्टिक्स का यूज कर रहे हैं, लोग जो है आपका कूड़ा कचरा चारों तरफ बिखरा के रख रहे हैं, जिसके कारण क्या हो रहा है, आपका पर्यावरण भी प्रदूषित हो रहा है, चाहे वो ध्वनि प्रदूषण का है, वायु प्रदूषण का है, जल प्रदूषण का है, ये सभी तरीके की समस्या देखने को मिल रही है। तो ये काफी बड़ा रीजन है दोस्तों पारिस्थितिकी असंतुलन के कारण, क्योंकि जीव जंतुओं को रहने के लिए आवास नहीं मिल रहा है तो वो इस जगह से छोड़कर दूसरे जगह की ओर पलायन करने के लिए मजबूर हो जा रहे हैं, जिसके कारण जो है पारिस्थितिकी असंतुलन हमें देखने को मिल रहा है। ये सबसे बड़ा कारण है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों मनुष्य के हस्तक्षेप से पादप समुदाय का प्रभावित होता अंतोगत्वा पूरे परितंत्र के असंतुलन प्रभावित करता है। सबसे बड़ा कारण मनुष्य जो है, मनुष्य क्रिएटर भी है और डिस्ट्रॉयर भी है, ठीक है। तो अभी जो है मनुष्य क्या कर रहे हैं, केवल मनुष्य जो है इतना लोभी है कि केवल अपने स्वार्थ के लिए जो है हर एक चीज का उपभोग कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है, तो इसी को हम कहेंगे पारिस्थितिक संतुलन के दो कारण आप जरूर लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसका क्वेश्चन में पूछा गया है, इसके उपाय पूछा गया है, इसको रोकने के उपाय पूछा गया, तो एक एक चीज को आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। इसको उपाय के लिए आप लोग लिखिएगा क्या कि पारिस्थितिकी असंतुलन को रोकने के उपाय में विशेष आवास स्थानों में पौधे व प्राणियों के समुदाय में घनिष्ठ अंतर्संबंध पाए जाते हैं। निश्चित स्थानों में जीवों में विविधता वहां के पर्यावरणीय कारकों के संकेत है। इन कारकों की समुच्चय ज्ञान व समझ ही जो है परितंत्र को क्या कर सकता है, बचाव के प्रमुख आधार है। तो जैसा जिस क्लाइमेट में रह रहे हैं वैसा उनको एनवायरनमेंट देना, उनके बीच अंतर्संबंध बनाए रखना, निश्चित स्थान उन्हें उपलब्ध कराना, जितना उसको पर्यावरणीय जो भी कारक चाहिए होगा जैव विविधता के लिए वो सभी अवेलेबल कराना, इन कारकों को जो है सुनिश्चित ज्ञान अगर उन्हें होगा और समझ ही जो है हम लोग का परितंत्र को क्या कर सकता है, संरक्षण व बचाव का प्रमुख आधार बन सकता है। तो ये आपको लिखना जरूरी है। हालांकि ये डेढ़ सौ शब्दों में ही बोला गया है तो हम ज्यादा बड़ा आंसर को नहीं लिख सकते हैं, आपको वर्ड लिमिट्स बना के इसको आंसर को कंप्लीट करना है। तो इस तरह से आप लोग आंसर को लिखिएगा, आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। जो क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में, सिक्सटीन में पूछा गया भारत के प्रमुख भौतिक विभागों के नाम लिखे और इनमें से किसी एक का विस्तृत वर्णन करें। तो सबसे पहले यह जानिए कि भू आकृति किसी स्थान की भू आकृति उसकी संरचना, प्रक्रिया, विकास की अवस्था का ही परिणाम है। ये जो भू आकृति पूछा गया उसके बारे में लिख दिए। अब इसको जो है पूछा गया है कि इसको कितने विभागों में, ठीक है, तो इसको जो है कितने विभाग कहिए, खंड कहिए, तो इसको जो है छह विभागों में बांटा गया है। पहला है उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमाला, उसके बाद उत्तर भारत का मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, भारतीय मरुस्थल, तटीय मैदान और द्वीपीय द्वीप समूह, ठीक है। इन छह कैटेगरी का आपको नाम याद रखना है। तो इसमें छह में से आपको किसी एक को एक्सप्लेन करने के लिए बोला गया था, तो इसे आप लिख सकते हैं उत्तर तथा उत्तर पूर्वी पर्वतमाला, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर में क्या लिखेंगे हम लोग जो है, उत्तरी पूर्वी पर्वतमाला में हिमालय, उत्तर पूर्वी पहाड़ी शामिल है। हिमालय में कई समांतर पर्वत श्रृंखलाएं हैं, आप सभी जानते हैं, ठीक है। आप लोग हिमालय वाला जो टॉपिक पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े होंगे तो बताइएगा, वो भी मैं आप लोग को डिटेल से समझा दूंगा। तो ये आप लोग जानते होंगे इस तरह से हिमालय की जो श्रेणियां बना हुआ है, ठीक है, आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है। जैसे आपका ट्रांस हिमालय, ठीक है, फिर आपका मध्य हिमालय, शिवालिक हिमालय, ये सभी आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। और नहीं पढ़ा तो जरूर बताइएगा। हालांकि उसमें से आंसर को लिखना है तो आप लोग ऐसे एक्सप्लेन करके आंसर को लिख सकते हैं कि श्रृंखला के मध्य स्थित है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे आ, क्या क्या है, बृहद हिमालय, फिर आपका मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय जो है आपका प्रमुख श्रेणियां है। भारत के उत्तरी भाग में हिमालय की ये श्रेणियां आपका उत्तर पश्चिम दिशा दक्षिण पूर्व दिशा की ओर क्या है, फैली हुई है। उत्तर पश्चिम दिशा और दक्षिण पूर्व दिशा की ओर दोस्तों क्या है, यह फैली हुई है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या लिखना है, दार्जिलिंग और सिक्किम क्षेत्रों में ये श्रेणियां पूर्व पश्चिम दिशा में फैली। अरुणाचल प्रदेश में ये दक्षिण पश्चिम की उसे उत्तर और पश्चिम की ओर घूमती जाती है। मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में ये पहाड़ियां जो है उत्तर दक्षिण दिशा में फैली है। बृहद हिमालय श्रृंखला जिसे केंद्रीय अपेक्षाकृत श्रेणी की कहा जाता है कि पूर्व पश्चिम लंबाई कितना है, ढाई हजार किलोमीटर तथा उत्तर से दक्षिण की लंबाई की अगर चौड़ाई की बात करें, लंबाई आपका हो गया कितना, ढाई हजार किलोमीटर, ठीक है। और चौड़ाई की बात करें तो 160 से लेकर 400 किलोमीटर तक है, ठीक है। जैसा कि मानचित्र में स्पष्ट है कि भारतीय उपमहाद्वीप तथा मध्य हिमालय में पूर्वी एशियाई देशों के बीच जो है मजबूत लंबी दीवार के रूप में ये क्या है, खड़ा है। तो ये आप लोग आंसर को बना के लिख सकते हैं। आप लोग को फिगर में भी दिख रहा होगा दोस्तों कि किस तरह से जो है आपका रसिया के उधर से जो है हवा को आने नहीं देती है, ठंडी हवाओं को नहीं आने देती है। इधर से मजबूत दीवार की तरह एक खड़ी है जो भारत को जो है आप लोग पढ़े होंगे, खड़ा हिमालय बता रहा है डरो ना आंधी पानी से, ये आप लोगों ने कविता भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप लोग समझ चुके होंगे कि भारत देश के लिए जो है हिमालय कितना महत्वपूर्ण है और इसको हर एक चीज को आपको डिटेल में समझना जरूरी है दोस्तों, ठीक है। और इसके साथ ही एक महत्वपूर्ण चीज जो आप लोग नोट करके लिखिएगा जरूर आंसर में, ताकि आपको फुल मार्क्स मिल सके। तो उच्च उच्चावच पर्वत श्रेणियों के संरेखन और भू आकृतियों के आधार पर हिमालय को निम्नलिखित उपखंडों में विभाजित किया गया है। जैसे आप देख सकते हैं आपका कश्मीरी या उत्तर पश्चिमी हिमालय, हिमाचल और उत्तरांचल हिमालय, दार्जिलिंग और सिक्किम हिमालय और अरुणाचल हिमालय पूर्वी पहाड़िया और पर्वत, ठीक है। इसको भी आप लोग जरूर लिख दीजिएगा ताकि जो है एग्जामिनर कॉपी चेक करे तो समझ जाए कि इनको पूरा इसके संबंध में जानकारी अच्छी है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे अगर चाहे तो आप लोग फिगर भी हिमालय का ड्रॉ करके दिखा सकते हैं ताकि आपको फुल फाइव में से फाइव मार्क्स यहाँ पे आपको मिल जाए, ठीक है। तो हालांकि जितना आंसर बताएगा वो भी आपको फाइव मार्क्स दिला देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 देख सकते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया, मृदा अपरदन क्या है, इसके रोकथाम के उपाय बताइए। आप लोगों ने जूनियर क्लास में भी पढ़ा है दोस्तों, इजी क्वेश्चन है, इसको हम लोग कैसे आंसर लिखेंगे, बहते हुए जल, हवा, जीव जंतु तथा मानव क्रिया के द्वारा भूपटल की ऊपरी मिट्टी की परत कट जाने यानी कट जाने या बह जाने या अन्यत्र उड़कर रूपांतरित हो जाने की क्रिया को हम क्या कहते हैं, मृदा अपरदन कहते हैं या मिट्टी का कटाव इसी को कहते हैं, ठीक है। तो मृदा अपरदन को रोकने के लिए निम्नलिखित उपाय है। पहला है हम लोग क्या कर सकते हैं, समुच्चय रेखीय ज्योति जुताई के द्वारा जो हम लोग क्या कर सकते हैं, आपका मृदा अपरदन को कम कर सकते हैं। जैसे ढाल वाली भूमि में समुच्चय रेखाओं समांतर हल चलाने वाले ढाल के साथ जो है जल के बहाव की गति क्या होता है दोस्तों, कम होती है, जिससे अपरदन कम होगा, ठीक है। मृदा अपरदन क्या होगा, कम होगा। सीढ़ीनुमा कृषि आप लोग जानते हैं पहाड़ी क्षेत्रों में किया जाता है। तीव्र ढाल वाली भूमि में सीढ़ी बनाकर जो है खेती करने से जो है पानी के बहाव को क्या किया जाता है, कम किया जा सकता है, जिससे जो होगा मृदा अपरदन कम होगा। हिमालय क्षेत्र में जैसे आप लोग को पता है ऑलरेडी पहाड़ी क्षेत्रों में जो है सीढ़ीनुमा कृषि के द्वारा ही जो है विकसित किया गया है, जिससे क्या हो सके, मृदा अपरदन कम हो सके, ठीक है, और कृषि भी अच्छा होता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है घास की पट्टियाँ। घास की पट्टियाँ भी जो है पानी को जो है बहने तो देती है तेज बहाव से, लेकिन वो मृदा को जो है पकड़ कर रखती है, ठीक है, जिससे मृदा अपरदन नहीं होती है। उसके बाद वृक्षारोपण तो आप लोग जानते ही है कि जितना ज़्यादा वृक्षारोपण करेंगे वो उसका जड़ जो है मिट्टी को पकड़ के रखने में मदद करेगा और मिट्टी को जो है एक जगह से दूसरे जगह बहने नहीं देगा। तो वृक्षारोपण भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसको लिख दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों इस चार नंबर पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जानते हैं, पेड़ों की रक्षक मेखाल, ठीक है। तो पेड़ों की को एक कतार से लगाकर रक्षक मेखाल बनाया जाता है। जैसे वृक्षारोपण है दोस्तों, उस तरह से बहुत सारे जगह पे अभी किया जा रहा है पेड़ों का रक्षक मेखाल, ठीक है। एक जगह पर कतार से मेखाल बनाई जाती है। इस रक्षक मेखाल को पवनों की गति को कम किया जाता है। ये क्या करता है, पवन जहाँ पे ज़्यादा हवा चलती है तो ये पवन की गति को क्या करने में मदद करता है, कम करने में मदद करता है, जिससे मिट्टी की ऊपरी हवा परत जो हवा से कम उड़ती है, फलस्वरूप मृदा अपरदन कम होता है, ठीक है। पेड़ों द्वारा बनी यह रक्षक मेखाल शुष्क तथा मरुस्थलीय क्षेत्र में किया जाता है। अभी मैंने बताया जिस स्थान में ज़्यादा हवा चलती है उस स्थान में इस विधि के द्वारा जो है मृदा अपरदन को रोका जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोग भी देखते होंगे कि अति पशुचरण करने से भी क्या होता है कि जो ऊपर के घास के लेयर होता है वो खत्म हो जाते हैं, पेड़ जो झाड़ियाँ होती है वो भी खत्म हो जाती है, जिससे क्या होता है कि वहाँ पे मिट्टी को रोकने के लिए और कोई भी क्षेत्र नहीं बचता या कुछ भी उपाय नहीं बचता, जिससे क्या हो सकता है, मृदा अपरदन हो सकता है। तो हमको जो एक ही स्थान पर पशुचरण नहीं करना चाहिए, अलग अलग स्थान पर जाकर पशुचरण करके हम क्या कर सकते हैं, मृदा अपरदन को रोक सकते हैं, ठीक है। अगर एक ही स्थान पर पशुचरण कीजिएगा तो वहाँ पे ना तो झाड़ियाँ रहेगी, ना तो घास रहेंगे, ना तो पेड़ पौधा रहेंगे, तो वो क्या होगा, वहाँ मृदा अपरदन होने की संभावना रहेगी, ठीक है। तो इसलिए अति पशुचरण को जो है हमको उस एक क्षेत्र के लिए नियंत्रण करना जरूरी है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पांच पॉइंट्स है, इसको लिखिएगा, आपको फाइव में फाइव मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। इस तरह से पॉइंट वाइज बना के लिखिएगा तो आप लोगों को डेफिनेटली नंबर मिलने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 18 में देख सकते हो दोस्तों क्या पूछा गया, उत्तर भारतीय नदियों की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या है, ये प्रायद्वीपीय नदियों से किस प्रकार भिन्न है, ठीक है। दोस्तों इसमें दो क्वेश्चन पूछा गया है, पहले आपका उत्तर भारतीय नदियों की विशेषता पूछा गया है और ये प्रायद्वीपीय नदियों से किस प्रकार भिन्न है ये पूछा गया है। तो सबसे पहले आंसर में लिखेंगे, भारत की अधिकांश नदियां हिमालय से निकलती है, अधिकांश नदियों में सालों भर पानी रहता है, ठीक है, क्योंकि वो हिमालय से निकलती है। और कुछ नदियां जो पठार पठारी भागों से निकलती है वो गर्मी के दिनों में क्या हो जाती है दोस्तों, सूख जाती है। या हमें पूछा गया उत्तरी उत्तर भारत भारतीय नदियों का महत्वपूर्ण विशेषता, तो इसका हम लोग आंसर क्या लिखेंगे, उत्तर भारत नद की नदियां जो अधिकांशतः मैदानी भागों में बहती है, जिसके कारण इन नदियों से जो है नहरें निकाली जा सकती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, उत्तर भारत की नदियां अधिकांशतः नदियां गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां होती है, ठीक है। उत्तर भारतीय नदियों में सिंधु नदी अरब सागर में और गंगा तथा ब्रह्मपुत्र नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ये तीन महत्वपूर्ण इसका विशेषता जरूर लिखिएगा। आप दोस्तों चूंकि हमको डेढ़ सौ शब्द में ही खत्म करना तो आंसर को लिमिट बना के लिखना जरूरी है, वरना इसको आप और भी बड़ा करके लिख सकते हैं, ठीक है। तो पॉइंट वाइज लिखिए और अच्छा लिखिए, जो जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, ताकि आपको कम शब्दों में आप अच्छा आंसर लिखे और आपको फाइव में फाइव मार्क्स मिल जाए। इसके बाद जो हम लोग लिखेंगे आंसर में, क्योंकि आपको डेढ़ सौ शब्द में कंप्लीट करना है तो छोटा सा हम लोग डिफरेंस को लिख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया उत्तर भारत की नदियों नदियां प्रायद्वीपीय भारत से जो है निम्न प्रकार भिन्न है। दक्षिण भारत की नदियों की अगर बात करें जो है दोस्तों, तो वहाँ की जो नदियां हैं उत्तर भारत की नदियों से इस प्रकार भिन्न है, क्योंकि देखिए दक्षिण भारत की नदियों में सालों भर पानी नहीं रहता है और ना ही जो है ये नदियाँ समतल भागों में बहती है, इसलिए नदियों इन नदियों में जो है ना नावें चलाई जा सकती है और ना ही नहरें नि, निकाली जा सकती है, जबकि उत्तर भारत के नदियों में जो है इसका ठीक विपरीत है, यानी इन इन सिचुएशन से उत्तर भारत की नदियां जो है ठीक इसका उल्टा है। जबकि हम लोग देखते हैं हमारी नदियों में क्या होता है, उत्तर भारत की नदियों में नाव चलती है, ठीक है। और यहाँ पे जो है इन यहाँ पे जितने भी सिचुएशंस दिए गए हैं इसका ठीक विपरीत जो है हम लोग का उत्तर भारत में बहने वाली नदियां हैं। तो कम शब्दों में लिखने के लिए बोला गया था, इसलिए हम लोग ज्यादा बड़ा आंसर को नहीं लिखेंगे, कम शब्दों में अच्छा आंसर को लिखिए ताकि आपको अच्छा मार्क्स मिल सके, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 को देख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। पूछा क्या गया, भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। पहला बोला गया है नर्मदा एवं ताप्ती नदी, कोरोमंडल तट, चिल्का झील, लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार और द्वीप समूह को दर्शाने के लिए बोला गया। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपको ऐसा खाली मैप दिया जाएगा, आपको उसमें नहीं समझ में आएगा, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे मैप लिया है जिससे आपको समझ में आ जाए कंप्लीट, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप सबसे पहला जो देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपको पहले बोला गया नर्मदा नदी और ताप्ती नदी, ठीक है। तो यहाँ पे आप दिखा सकते हैं ये हो गया आपका नर्मदा नदी और यहाँ आपका ताप्ती नदी, ठीक है। इधर आपका नर्मदा और ताप्ती के बाद दोस्तों आपका चिल्का झील का बात किया था, तो चिल्का झील यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो आप देख पा रहे हैं ये है आपका चिल्का झील। उसके बाद दोस्तों आपको बोला गया है अंडमान निकोबार यहाँ है, और उसके बाद बोला गया था आपको लक्षद्वीप द्वीप समूह, ठीक है, यहाँ पे दिखाना है। तो इन सभी को आपको पांच जो है पूछा गया था, जगहों को दर्शाने के लिए बोला गया था, आप पांच जगहों को दर्शा दिए। इसको हम लोग मैप में कैसे दिखाएंगे, खाली मैप में इस तरह से आपको दर्शाना है, ठीक है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं नर्मदा नदी इस तरह से आप बना दीजिएगा, ठीक है, जो कि अरब अरब सागर में गिरती है। उसके बाद ताप्ती नदी भी जो कि अरब सागर में गिरती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप दिखा सकते हैं, ये जो आप देख पा रहे हैं ये हो गया आपका लक्षद्वीप समूह, ये हो गया आपका यहाँ पे अंडमान निकोबार आप दिखा दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं ये है आपका ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन जो है आपका कोरोमंडल तट हम कहते हैं, इसको क्या कहते हैं दोस्तों, कोरोमंडल तट कहते हैं। और यहाँ आपका हो गया दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं ये उड़ीसा के पास जो है एरिया, ये है, यहाँ पे ही आपका है चिल्का झील, ठीक है। इसको आप ऐसे मार्क कर सकते हैं, काला कलम से आपका जो भी पेन आप यूज कर रहे हैं उसको ऐसे ऐसे मार्क करके आप दिखा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप मैप के थ्रू से आप इन जो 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 चीज़ आपको बोला जाएगा वो दिखा सकते हैं। आप लोग चाहते हैं कि मैं मैप पर एक स्पेशल वीडियो लेकर आऊँ जिसमें नदी, झील, तट ये सब मैं बताऊँ, तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आप लोग को एक एक चीज़ को जो है डिटेल से मैं समझा दूंगा, ताकि आपका एग्जाम में जो है इस टॉपिक से आपका फाइव मार्क्स एग्जाम में जो है कंफर्म हो जाए। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको एक एक चीज को जो है डिटेल से समझ में आया होगा। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी है तो प्लीज लाइक एंड कमेंट कीजिएगा और फ्रेंड्स के बीच ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और आप लोग क्या चाहते हैं कि मैं इस तरह से एक एक चीज को डिटेल से बनाऊं या डायरेक्ट आंसर बताऊं, तो नीचे जरूर कमेंट करके बताइएगा। आशा करते हैं दोस्तों आप सभी को जो है अब एक भी क्वेश्चन को रटने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जितना मैंने बताया आप लोग वीडियो को दो बार सुनिएगा और एक बार लिखिए जरूर, कॉपी में नोट कर लीजिए, ताकि जल्द से जल्द आप टॉपिक को खत्म कर पाए। और क्योंकि आपका एग्जाम नजदीक है, पंद्रह तारीख के बाद ही जो है आप लोग का जो है एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, तो आप लोग प्लीज जो है अभी से स्टार्ट कीजिए। अभी जिन्होंने वीडियो को देखा एक बार जो है फिर से और एक बार देख लीजिएगा, साथ में कॉपी में भी नोट करते चलिए, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों मेरा टेलीग्राम का लिंक, यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिएगा। सभी तरह के पीडीएफ्स, ठीक है, इंपॉर्टेंट नोट्स आपको इसी में मिल जाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। मेरा टेलीग्राम का जो है, टेलीग्राम के साथ साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम का भी आईडी दिया गया है। अगर कुछ आपके सवाल हो तो आप, आप हमें फॉलो करके वहाँ पे अपने प्रश्नों को पूछ सकते हैं। ट्विटर अकाउंट का हैंडल भी दिया गया, आप वहां भी जाके मुझे मैसेज करके अपने सवालों को पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये इस तरह से जो है आप लोगों को हर एक चीज को डिटेल में समझा दिया गया है। तो दोस्तों आशा करते हैं आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया। अगर पसंद आए तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।